नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel SB medicine में। आज हम रिव्यू करेंगे Parvon 1000 M G S R tablet के बारे में। इसके क्या क्या यूजेज हैं, बेनिफिट्स हैं, प्रिकॉशन हैं, इससे आपको क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जानकारी के लिए इस video को पूरा जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर video के नोटिफिकेशन मिलते रहें। Parvon 1000 M G S R tablet Jagsonpal pharma का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है, जिसकी प्राइस होती है पचपन रुपये पर स्ट्रिप। इसका कंटेंट्स होता है paracetamol इमीडिएट रिलीज तीन सौ एम जी और paracetamol सस्टेन रिलीज होता है इसमें सात सौ एम जी। इस टेबलेट का यूज़ आप डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही करें। ये टेबलेट आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी। Parvon एक हज़ार M G S R tablet एक एंटीपायरेटिक और एनाल्जेसिक टेबलेट है। इस टेबलेट का यूज़ पेन किलर और फीवर में किया जाता है। अगर आपको हेडेक हो रहा है, गठिया के कारण पेन हो रहा है, पीरियड्स के दौरान आपको दर्द हो रहा है, सामान्य सर्दी जुकाम की शिकायत है और फ्लू के कारण आपको पेन हो रहा है, तो इस टेबलेट का यूज़ आपको काफ़ी आराम दिलाएगा। शुरुआत में हो सके तो आप सबसे कम पावर वाली डोज लें। जब वो लंबे समय तक लेने के बाद अगर आपका काम करना बंद कर दें तभी आप पेन किलर की टेबलेट का डोज बढ़ाएं या फिर उसकी मात्रा बढ़ाएं। जैसे कि स्टार्टिंग में आप ढाई सौ एम जी paracetamol लें, फिर आप तीन सौ पच्चीस, पाँच सौ और ये सभी अगर काम करना बंद कर दें तब आपको paracetamol का ये एक हज़ार एम जी वाला डोज आपको लेना है। अगर आपको वायरल फीवर है, टाइफाइड बुखार है, मलेरिया बुखार है, डेंगू बुखार है और अगर आपको चिकनगुनिया है तो ऐसी सभी कंडीशंस में ये टेबलेट बहुत ही फास्ट वर्क करती हैं। और भी अगर आपको कान दर्द हो रहा है, दांत दर्द हो रहा है, बदन दर्द, हाथ पैरों में दर्द, बैक पेन होना, मसल्स पेन होना और पोस्ट ऑपरेटिव पेन की प्रॉब्लम है तो ये टेबलेट आपको बहुत ज़्यादा आराम दिलाएगी। साथ ही अगर आपको माइग्रेन की शिकायत है, जॉइंट पेन है, कहीं पे मोच आ गए हैं, एड़ियों में दर्द हो रहा है, कलाई में दर्द है, फोड़े फुंसी या घाव का दर्द है या बॉडी में किसी भी तरह का दर्द है तो इसका यूज़ आपको काफ़ी आराम दिलाएगा। अब बात कर लेते हैं इसके सावधानियों के बारे में। तो अगर आपको कोई सीवियर डिसीज़ है तो आप इसका यूज़ ना करें। जैसे ये प्रेगनेंसी में सेफ है पर फिर भी आप डॉक्टर के सलाह से इसका यूज़ करें। डोज की अगर बात करें तो नॉर्मली इसे दिन में एक बार लेने की आपको कहा जाता है, पर अगर पेशेंट की कंडीशंस ज़्यादा ख़राब हैं, उनको पेन या बुखार ज़्यादा है, तब ऐसे में डॉक्टर्स आपको सुबह शाम भी आपको लेने की कह सकते हैं। बच्चों से दूर रखें या फिर बच्चों को इसकी बहुत कम मात्रा में डोज दें। अब बात कर लेते हैं इसके होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में। तो जो कॉमन साइड इफेक्ट आपको नज़र आ सकते हैं वो हैं नींद आना, चक्कर आना, नोजिया या वोमिटिंग होना आपको हो सकता है। हो सकता है इन सभी साइड इफेक्ट के अलावा भी आपको कोई दूसरे साइड इफेक्ट नजर आए। अगर कोई दूसरे साइड इफेक्ट आपको दिखते हैं तब ऐसे में आप इसका यूज़ बंद करें और तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो Frnds, उम्मीद आपको video जरूर पसंद आया होगा। अगर video अच्छा लगा है तो इसे Like करें, Comment करें, Share करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.